हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 के लिए जो गणित का पेपर वायरल किया गया है, यहाँ पे इसका संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें कि चाहे आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो, चाहे लघु उत्तरीय प्रश्न हो, चाहे बहुविकल्पी प्रश्न हो, संपूर्ण हल देखने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और आप 26 फरवरी के रात को भी इस पेपर का हल देख के चले जाते हैं तो आप दूसरे छात्रों की तुलना में आपके गणित में बहुत बढ़िया नंबर आने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि यूपी बोर्ड के द्वारा जितने भी पेपर वायरल किए गए हैं, आपके प्रत्येक पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन आपके जो होते हैं इसी पेपर में से देखने के लिए मिलते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स देखिए, आपको जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो यहाँ पे समय दिया रहता है। समय आपका रहेगा कि तीन घंटा पंद्रह मिनट में आपको गणित का पेपर संपूर्ण हल करना रहेगा। आपको जो पूर्णांक रहेगा टोटल ये सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है। आपको कुछ निर्देश दिए जाते हैं, जो निर्देश यहाँ पे बताने वाले हैं यही निर्देश सेम टू सेम आपको गणित के पेपर में 27 फरवरी के पेपर में, ठीक है, 27 फरवरी को आपका जो गणित का पेपर उसमें सेम टू सेम यही निर्देश देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, प्रारंभ के जो 15 मिनट रहेगा आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है कि आप 15 मिनट तक इस प्रश्न पत्र को पढ़िएगा। फिर इसके बाद सामान्य कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसे आपको बता देते हैं। पहला निर्देश आपका है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। दूसरा निर्देश आपका है कि इस प्रश्न पत्र के दो खंड होंगे। देखिए, इसमें जो होता है खंड अ होगा जिसमें 20 अंक का 20 प्रश्न बहुविकल्पी के रूप में रहेगा, जिनका उत्तर आप सभी को ओ एम आर सीट पर देना रहेगा, ठीक है। अगला देखिए कि ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे आपको काटना नहीं है, न उस पर इरेजर का प्रयोग करना है, न वाइटनर का प्रयोग करना है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए कि दूसरा खंड जो होगा, खंड ब जो होगा, इसमें 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा। आपका अगला निर्देश जो है कि इस खंड में कुल टोटल कितने प्रश्न रहेंगे, टोटल 5 प्रश्न होने वाले हैं, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्टता लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड करने आपको हैं, तो प्रत्येक खंड को ध्यान से पढ़ के ही प्रश्न को हल कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला है कि प्रश्नों के अंकों उनके सम्मुख अंकित किए गए हैं। प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए और अंत तक करते जाइए, उस प्रश्न उस पर समय नष्ट मत कीजिए, यानी जिस प्रश्न का आंसर आपको नहीं आ रहा तो उस पर समय नष्ट नहीं करना, अगले प्रश्न को करना है। ये कुछ निर्देश थे जिस जो आपको सेम टू सेम आपके बोर्ड के एग्जाम में 27 फरवरी को देखने के लिए मिलेगा।
अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ। खंड अ में आपको टोटल 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, लेकिन आपको सभी प्रश्नों का एकदम डिटेल में समझाएंगे और साथ में आपको ट्रिक भी बताते चलेंगे कि किस प्रश्न को आप ट्रिक से चुटकियों में आप प्रश्नों को हल कर सकते हैं। ठीक है, देखिए आपके सामने पहला नंबर का जो सवाल स्टार्ट होता है, तो देखिए आप इस सवाल को कैसे हल करेंगे। किन्हीं दो संख्याओं का एलसीएम दिया है 60, एचसीएफ दिया है 3, एक संख्या 12 है तो दूसरी संख्या का रहा है ज्ञात करने के लिए, इसका आपके सामने ऑप्शन है। अब देखिए इस प्रश्न को लगाना रहेगा तो कैसे लगाएंगे। जब भी आपको एक संख्या देगा और एलसीएम एचसीएफ दिया रहे और दूसरी संख्या पूछे, तो देखिए इसका फार्मूला क्या होता है बता देते हैं आप सभी को। पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर देखिए क्या होता है एलसीएम गुणे एचसीएफ। ये फार्मूला होता है, इसे याद रखिएगा। ठीक है, पहली संख्या का मान दिया है 12, तो पहली संख्या की जगह 12 रख लीजिए और दूसरी संख्या यहाँ लिख लीजिए, दूसरी संख्या। एलसीएम दिया है 60 तो 60 रखिए, गुणे एचसीएफ कितना दिया है 3 तो 3 रख लीजिए। दूसरी संख्या पूछ रहा है, दूसरी संख्या देखिए क्या होगा, दूसरी संख्या बराबर 60 गुणे 3, ये गुणा 12 है तो 12 को पक्षांतर करेंगे बटा में 12 हो जाएगा। देखिए 12 के हम 12, 12 पच्चीस साठ और पाँच देखिए पाँच के गुणा 3 में करेंगे पाँच तीन पंद्रह, इसका मतलब दूसरी संख्या कितना आया आपका 15 आया। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं 15 कहाँ पे दिया है, तो इसका सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसी प्रकार से जितने भी प्रश्न हैं आपको पूरा डिटेल में बताएंगे ना, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, सिर्फ इस पेपर को हल करके चले जाइए, आपको इसी में से मैक्सिमम सवाल 27 फरवरी के पेपर में देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि एक शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। देखिए शून्यतर परिमेय संख्या का मतलब क्या होता है कि जैसे 2 हो गया, ठीक है, आपका क्या हुआ 2 हुआ, ठीक है, 2 ले लीजिए, 3 ले लीजिए, इस प्रकार से। और अपरिमेय संख्या का मतलब होता है कि करड़ी में 2, करड़ी में 3, करड़ी में 5, ये सब अपरिमेय संख्या होता है। तो कह रहा है कि एक शून्यतर परिमेय संख्या एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होता है। तो देखिए आपका शून्यतर परिमेय संख्या 2 लेते हैं, इसमें से कोई एक परिमेय संख्या गुणा कर लीजिए, मान लीजिए करड़ी 2 लेते हैं, इसका गुणा कीजिए तो कितना जाए 2 करड़ी में 2 होगा। ये बताइए क्या है, एक अपरिमेय संख्या ही है। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा कि एक शून्यतर परिमेय संख्या होगा, एक अपरिमेय संख्या का जो गुणनफल होता है सदैव जो होता है आपका अपरिमेय संख्या होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न है कि तीसरा नंबर का, देखिए इसको आप कैसे लगाएंगे।
रेखा युग्म समीकरण यक्स प्लस दो वाई माइनस पाँच बराबर जीरो और चार एक्स प्लस आठ वाई माइनस बीस बराबर जीरो के हल आपको बताना है कि इसमें से इसका हल क्या होगा। अब इस प्रश्न को देखिए आप कैसे हल करेंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि पहले आपका समीकरण क्या है कि यक्स प्लस दो वाई माइनस पाँच बराबर जीरो, यह समीकरण नंबर मान लीजिए एक है, और इसके बाद चार एक्स प्लस आठ वाई माइनस बीस बराबर बीस जीरो समीकरण नंबर दो है। अब देखिए जब भी इस प्रकार से इसमें रेखा युग्म में आपका हल पूछे कि क्या होगा, तो इसमें अनुपात ज्ञात करना हो तो देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे ए वन का मान होता है, ये बी वन का मान होता है, ये सी वन का, ये ए टू का मान होता है, ये सी टू का मान होता है, ए यहाँ पे ए टू ये बी टू का होता है, ये सी टू का होता है। इसमें अनुपात ज्ञात कर लीजिए। देखिए एक बटा कितना होगा, यहाँ पे चार होगा बराबर दो बटा कितना होगा आठ होगा बराबर माइनस पाँच बटा कितना होगा माइनस बीस हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक बटा के चार हुआ, दो एक दो चौको आठ हुआ, यानी कि एक बटा के चार हुआ। देखिए जीरो से जीरो कटेगा, पाँच के पाँच, पाँच चौको और माइनस माइनस कटेगा ना यहाँ पे, पाँच के पाँच, पाँच चौको बीस, यानी एक बटा के चार, यानी कि तीनों अनुपात क्या आ रहा है बराबर। जैसे ही तीनों अनुपात यहाँ पे बराबर आता है तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए जब इसके अनुपात जब आपके बराबर हो जाते हैं तो इसका जो हल होता है अपरिमित रूप से, अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। क्या होते हैं, अनेक हल। ठीक है, चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि अनेक हल कहाँ पे दिया है। तो यहाँ पे देखिए ये तो ऑप्शन होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। देखिए अपरिमित रूप से अनेक हल हल होगा तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो सवाल है कैसे लगाएंगे, चौथा नंबर का ध्यान दीजिए। यहाँ पे वह सबसे बड़ी संख्या जिससे 70 और 125 को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच बचता है और आठ प्राप्त होता है। इस प्रकार के सवाल जब भी आपको मिले तो देखिए आपको क्या करना है, पहले सत्तर लिखिएगा और 125 दिया तो 125 लिख लीजिएगा, और जो क्रमशः शेषफल बच रहा है तो क्रमशः इसमें से पाँच घटा दीजिएगा, इसमें से क्या कीजिएगा आठ घटा दीजिएगा। सत्तर में से पाँच घटाइएगा कितना होगा आपका, तो पैंसठ हो जाएगा, और 125 में से आठ घटेगा तो 117 हो जाएगा। देखिए इसका दो विधि, एक तो पूरा डिटेल में बता देते हैं कि पैंसठ। अब देखिए यहाँ पे पूछ रहा है वह बड़ी से बड़ी संख्या, जब बड़ी संख्या आपसे पूछे तो इसका मतलब होता है कि आपको एच सी एफ निकालना होता है। क्या निकालना होता है, एच सी एफ। तो पैंसठ लीजिए, पैंसठ का पहले गुणनखंड कीजिए, तो जब गुणनखंड करेंगे तो तेरह पाँच पैंसठ यानी पाँच गुणे तेरह हो जाएगा। अब देखिए एक सौ सत्रह है तो एक सौ सत्रह के कीजिए, ठीक है। तो देखिए इसका गुणनखंड करेंगे तेरह नौ एक सौ सत्रह मतलब तीन गुणे तीन गुणे तेरह हो जाएगा।
एच सी एफ का मतलब देखिए क्या होता है, एच सी एफ का मतलब होता है कि जो दोनों में कॉमन होता है, तो ये दोनों में कॉमन आपका है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा तेरह। तो ऑप्शन में देखिए तेरह कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। देखिए ट्रिक में बस यही था आपका कि जैसे आपको पैंसठ आ रहा है, एक सौ सत्रह आ रहा है, तो ट्रिक बस आप यही लगा सकते थे यहाँ पे कि इसमें से एक ऐसी संख्या देखे होते कि जिसका भाग देने पर आपका पैंसठ भी कटता और एक सौ सत्रह भी कटता। तो यहाँ पे देखिए तेरह का ही भाग देने पर आपका एक सौ पैंसठ कटेगा और तेरह का ही भाग देने पर एक सौ सत्रह कटता है, ठीक है। यहाँ पे आप बिना इसको हल किए भी ये लगा सकते थे ना, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो क्वेश्चन है पांचवा नंबर का, देखिए इसे कैसे लगाएंगे कि तीन के प्रथम पांच गुणजों का योग बताना है। तब यहाँ पे देखिए तीन के प्रथम पांच गुणज लिखेंगे तो तीन के प्रथम पांच गुणज गुणज लिखेंगे तो मतलब क्या होता है कि तीन का पहाड़ा पांच बार पढ़ लीजिए। देखिए तीन के तीन, तीन दूना के छः, तितली के नौ, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, तो तीन के पाँच प्रथम गुणज हो गए। इन सब का योग पूछ रहा है तो सभी को जोड़ लीजिए। देखिए तीन और छः नौ, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह और बारह तीस और पंद्रह पैंतालीस, कितना हो जाएगा, सभी को जोड़ेंगे तो पैंतालीस हो जाएगा। तो इसका जवाब कितना होगा आपका, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा कि तीन के प्रथम पांच गुणजों का जो योग होगा पैंतालीस होगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए आपके सामने छठा नंबर का सवाल है और देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। आपका सवाल है कि द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों पर विचार करना है। तो अब देखिए यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए हैं, जब ऑप्शन दिए हैं तो इसको हल कैसे करेंगे, तो चलिए आपको हल करके बताते हैं। इसलिए कि आपको कहें कि प्रत्येक क्वेश्चन को तो डिटेल में बताएंगे कि आपको किसी दूसरे की वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो देखिए यहाँ पे दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो है। अब क्या कीजिएगा कि इसको क्या कीजिएगा कि A x square plus B x plus C बराबर जीरो से तुलना कर लीजिएगा, ठीक है, तुलना कीजिएगा। जब तुलना करेंगे तो ए का मान हो जाएगा आपका दो, बी का मान हो जाएगा माइनस चार और सी का मान हो जाएगा तीन। अब क्या कीजिएगा, जब भी इस प्रकार से आपसे पूछे कि द्विघात समीकरण के बारे में कि कौन सा कथन सही है, मूल वास्तविक, देखिए यहाँ पे दिया मूल वास्तविक है नहीं है, तो आप यहाँ पे क्या कीजिएगा B square minus four A C निकालिएगा पहले। बी का मान दिया है माइनस चार का स्क्वायर माइनस चार गुणे ए का मान दिया है दो, सी का मान दिया है तीन। देखिए चार का स्क्वायर चार चौक को कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, माइनस ये चार दूना के आठ, आठ त्रिके चौबीस हो जाएगा और यहाँ से घटाएंगे तो माइनस आठ बचेगा। अब चलिए देखते हैं कि इसमें क्या क्या पूछा है। तो पहले देखिए कि ये ऑप्शन पढ़िए कि दिए गए समीकरण के विविक्तिकर शून्य से कम है, तो माइनस आठ आने का मतलब क्या हुआ कि इसका विविक्तिकर क्या हुआ, शून्य से कम हुआ, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। और ऑप्शन को पढ़ लेते हैं समीकरण के मूल कोई मूल वास्तविक नहीं है। तो देखिए आपका ये जो आ रहा है कि b square minus four a c जो आ रहा है जीरो से कम आने का, देखिए जीरो से क्या है ये कम है, जब जीरो से कम आता है तो इसका मूल कोई वास्तविक नहीं होता है, तो इसका मतलब बी वाला ऑप्शन भी आपका क्या है, सही है। अगले ऑप्शन को पढ़ के देख लीजिए, समीकरण के विव्यक्तिकर शून्य है, जो कि शून्य आपको तो आया नहीं, कितना आया माइनस आठ आया, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन तो गलत है। समीकरण के मूल वास्तविक है तो आपका माइनस में आने का मतलब होता है कि मूल वास्तविक नहीं होता, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसका मतलब आपका जो ऑप्शन सही हो रहा है ए सही हो रहा है और बी सही हो रहा है। तो देखिए निम्न में से सही उत्तर का चयन करना है, तो चलिए आपको ऑप्शन देखते हैं। अब देखिए ऑप्शन दिया है तो आपका ए और बी सही था, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, फर्स्ट वाला, ठीक है, ए और बी सही है ऑप्शन में। अब देखिए आपके सामने सातवां नंबर का सवाल है कि ए ओ बी सी एक आयत है जिसके तीन शीर्ष ए दिया है जीरो कमा तीन, जीरो कमा तीन और पाँच कमा जीरो के इसके विकर्ण पूछ रहा है। तो देखिए अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल है। देखिए पहले नंबर आयत दिया है तो आप आयत बना लीजिएगा। चलिए यहाँ पे आयत बना लेते हैं एक, ये आपका मान लीजिए आयत हो गया। अब यहाँ पे नाम दे दीजिए ए ओ बी सी, जैसे क्रम से दिया है इसी क्रम से लिख लीजिएगा। ए का निर्देशांक दिया है जीरो कामा तीन, ओ का दिया है जीरो कामा तीन और यहाँ पे बी का दिया है पाँच कामा जीरो। अब देखिए यहाँ पे आपसे पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है विकर्ण। विकर्ण क्या होता है कि आमने सामने के दो शीर्ष को मिला लीजिए, तो इसको दोनों को आपस में मिलाएंगे, जब इन दोनों को मिलाएंगे आपस में यही आपका क्या हो जाएगा विकर्ण, और ये हो जाएगा दो बिंदु ना, तो दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला लगाएंगे। तो आपको दो बिंदु के बीच की दूरी का पहले फार्मूला बता देते हैं, जिससे आपको ये फार्मूला याद रहे। दो बिंदु के बीच की दूरी, बीच की दूरी बराबर फार्मूला देखिए होता है करड़ी में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ए बी के बीच की दूरी निकालना है, तो देखिए ये यक्स वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है, रख के निकाल लीजिए। अब यहाँ पे मान रखिएगा यक्स वन का मान जीरो माइनस यक्स टू का मान पाँच है तो पाँच रख लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, प्लस वाई वन का मान तीन है और माइनस जीरो का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए ये माइनस पाँच बचेगा, माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस ये तीन का स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे हो जाएगा आपका पाँच का स्क्वायर पचास पच्चीस और तीन का स्क्वायर तितली के नौ। अब जोड़ लीजिए सबको, तो जोड़ेंगे आप तो कितना हो जाएगा चौंतीस, कितना हुआ करोड़ी में चौंतीस हुआ। देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सेकेंड वाला ऑप्शन, थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, करोड़ी में चौंतीस। अब देखिए इसका ट्रिक क्या था, बट ट्रिक में आपको क्या करना था कि जब दो बिंदु के बीच की दूरी निकालना रहे तो देखिए यहाँ पे एक दिया है जीरो, यहाँ पे जीरो दिया है, तो आप क्या कीजिएगा सिर्फ करड़ी में करके पाँच का स्क्वायर कर लेते हैं पचास पच्चीस और तीन का स्क्वायर कर लेते तितली के नौ, और इन दोनों का आपस में जोड़ लेते चौंतीस हो जाता। एक लाइन में ये सवाल निकल सकता था, लेकिन आप सभी को पूरा डिटेल में समझा रहे हैं कि आप इस सवाल को बोर्ड के एग्जाम एकदम मिस्टेक मत कीजिएगा, ठीक है।
आपके सामने अगला नंबर देखिए, आठवां नंबर का सवाल है। अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा, बहुत सिंपल ये भी सवाल है आपका। यदि समीकरण x square plus k x minus पाँच बटा के चार बराबर जीरो का एक मूल दिया है, एक बटा के दो है, तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखिए मूल देने का मतलब होता है कि यहाँ पे ये यक्स का मान दिया है, किसका मान दिया है, एक मूल देने का मतलब कि यक्स का मान एक बटा के दो है। आपको कुछ करना नहीं है सवाल में, बस सवाल में क्या करना है कि जहाँ पे यक्स वहाँ पे एक बटा के दो रख के इसको हल करना है। चलिए यहीं पे इसको हल कर देते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए आप कि यक्स के जगह पे कितना रखना है, यक्स के जगह पे एक बटा के दो रखना है, तो यहाँ पे एक बटा के दो रख लीजिए, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस चार गुणे यक्स के जगह पे एक बटा दो कर लीजिए, माइनस पाँच बटा के चार कर लीजिए, बराबर जीरो। यहाँ पे देखिए कितना है आपका के है ना, यहाँ पे के है तो के रखिए, चार कहाँ से आ जाएगा, के रहेगा, ठीक है। देखिए इसका स्क्वायर करेंगे एक और दो का स्क्वायर का चार है, प्लस इसका गुणा करेंगे तो के बटा के दो हो जाएगा, माइनस पाँच बटा के चार हो जाएगा और बराबर जीरो हो जाएगा। एक बटा के चार और माइनस पाँच बटा के चार को हल करेंगे, देखिए आपको अलग से हल करके बता दे रहे हैं। देखिए एक बटा के चार और माइनस पाँच बटा के चार को हल करेंगे तो देखिए हर क्या आपका बराबर है, ये घटेगा तो पाँच में से एक गया तो माइनस चार बटा के चार हो जाएगा, यानी कि इसको और इसको हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस चार बटा के चार होगा और प्लस के बटा के दो हो जाएगा और बराबर जीरो। देखिए चार से चार कट जाएगा, माइनस एक हो जाएगा, प्लस के बटा के दो बराबर जीरो। देखिए के बटा के दो माइनस एक को इधर पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस है तो इधर आके प्लस हो जाएगा। अब दो का तिरिया गुणा कर लीजिए तो के बराबर क्या हो जाएगा, दो के एक में गुणा करेंगे दो हो जाएगा। इसका मतलब के का मान कितना हुआ आपका, तो के का मान आया दो, इसका सही जब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए आप नौ नंबर का कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं। तो देखिए आपको बता देते हैं, इसे याद भी रखिएगा कि दो त्रिभुज समरूप होने का जो कंडीशन होता है क्या होता है कि यदि इनके संगत कोण बराबर हो तो ये भी ऑप्शन सही है, इनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होती है तो इस, ये भी ऑप्शन सही है। तो इसका मतलब सेकेंड थर्ड वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनके संगत कोण बराबर होना चाहिए, उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होना चाहिए, तभी वो जाके दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, थर्ड वाला सही हो जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल दसवां नंबर का देखिए, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यदि एक समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण सी नब्बे अंश, एसी बराबर तीन सेंटीमीटर और बीसी बराबर चार सेंटीमीटर, तो बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप ज्ञात करना है आपको। देखिए इस सवाल को आप कितना सिंपल तरीका से लगाएंगे, चलिए यहीं पे आपको लगा के बता देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहले एक समकोण त्रिभुज बनाना है, तो चलिए यहाँ पे समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। देखिए ये है आपका एक समकोण त्रिभुज, इसका नाम देखिए सी दिया है नब्बे अंश ना, तो सी को यहाँ पे लीजिएगा और ए और बी को यहाँ पे ले लीजिएगा। इसका मतलब ये नब्बे अंश को हो गया। यहाँ पे ए सी का मान दिया है तीन, तो देखिए ए सी ये है तो तीन हो गया, बी सी कितना है चार हो तो चार कर लीजिए। बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की मान ज्ञात करना, यानी कि इसका, तो यहाँ से माध्यिका डी डाल दीजिए। पहले क्या करते हैं कि हम ए बी ज्ञात करते हैं, क्या ज्ञात करेंगे ए बी। देखिए समकोण त्रिभुज में आपको क्या लगेगा, पाइथागोरस प्रमेय। तो देखिए ए बी का जो स्क्वायर होता है, क्या होता है, ए बी का जो ये स्क्वायर होता है ये आधार और लंब का स्क्वायर के वर्ग के बराबर होता है। इसका मतलब तीन का स्क्वायर हो जाएगा और क्या होगा, चार का स्क्वायर के बराबर होगा। तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा। यहाँ ए बी का स्क्वायर हुआ, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार लगा रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए ए बी का स्क्वायर बराबर सोलह नौ कितना हो जाएगा पच्चीस। यहाँ से स्क्वायर हटाना तो दोनों पक्षों के क्या लेंगे, तो करड़ी ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए आप रूट ले लेते हैं या करड़ी लेते हैं, तो करड़ी पच्चीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ ए बी क्या हो जाएगा, कड़ी पच्चीस का वर्गमूल आ जाएगा पाँच, ठीक है। अब देखिए जो माध्यिका होता है यानी सी डी का जो मान होता है, बस यही आपको याद रखना है कि जो सी डी का ये मान होगा ये ए बी भुजा का आधा होता है। क्या होता है, ए बी भुजा का आधा होता है। ए बी आया है पाँच और बटा के दो कर लीजिए दो दशमलव पाँच। अब सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर में ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच। चलिए ऑप्शन में देखिए कि दो दशमलव पाँच कहाँ पे दिया है, तो ये फर्स्ट वाला इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका ग्यारह नंबर का सवाल है, यदि sine theta minus cos theta बराबर एक, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक नहीं होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, तभी जाके ये सवाल लग पाएगा। Sine theta minus cos theta बराबर जीरो है तो साइन पे फोर थीटा प्लस कास पे फोर थीटा का मान ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, आपको लगा के बताते हैं और समझाते हैं। यहाँ पे दिया है कि sine theta minus cos theta बराबर जीरो, तो आप साइन थीटा को पक्षांतर कर लीजिए। देखिए साइन थीटा कास थीटा को पक्षांतर करते हैं, जिसे माइनस है तो इधर आके प्लस हो जाएगा कास थीटा। अब क्या करें, कास थीटा को नीचे पक्षांतर कीजिए। देखिए साइन थीटा ये पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कास थीटा और बराबर यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो एक बचेगा। साइन थीटा अपन कास थीटा को क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, और टेन थीटा बराबर हुआ एक। अब बताइए कि टेन के रूप में किसका मान एक होता है, तो आप सभी को पता है कि टेन जो थीटा होता है, टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, एक होता है। अब टेन से टेन हटेगा तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस अंश हो जाएगा, यानी थीटा का मान चला पैंतालीस अंश आपको। अब साइन पे फोर थीटा कास पे फोर थीटा इसका मान ज्ञात करना है, तो देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, साइन पे फोर थीटा प्लस कास पे फोर थीटा कर लीजिए। देखिए साइन थीटा का मान मतलब थीटा का पैंतालीस दिया तो यहाँ पैंतालीस रख लीजिए, फोर है तो फोर यहाँ पे पैंतालीस अंश रखिए, प्लस कास फोर है तो फोर कीजिए और थीटा का मान पैंतालीस है तो पैंतालीस अंश कर लीजिए। अब देखिए साइन पैंतालीस अंश का मान होता कितना है, तो साइन पैंतालीस अंश का मान होता है कि एक बटा के रूट में दो चार घात है तो चार घात कर लीजिए, प्लस एक बटा कितना हो जाएगा, कास पैंतालीस अंश का मान भी एक बटा का रूट टू होता है, यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर, अरे चार घात है तो चार घात कर लीजिए, ठीक है, हो गया। अब देखिए एक पे चार घात का मान एक होगा और करड़ी दो पे चार घात का मान कितना होगा, तो करड़ी पे देखिए आपको बता देते हैं, करड़ी पे दो पे चार घात रहेगा तो इसका मतलब होता है करड़ी दो गुणे करड़ी दो गुणे करड़ी दो गुणे करड़ी दो, चार बार गुणा, इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे दो होगा और इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे तो दो होगा, तो दो दुना के कितना हो जाएगा चार। तो सीधा सीधा याद रखिए करड़ी दो पे चार घात का मान है तो चार आता है और इसी तरह यहाँ पे चार आ जाएगा। देखिए आपका हर बराबर है तो एक एक कितना हो जाएगा दो बटा के चार हो जाएगा। अब इसको कटा के सिंपल कर लीजिए, देखिए दो एक दो, दो दुना के चार कितना होगा एक बटा के दो। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि एक बटा के दो दिया कहाँ पे है, तो ऑप्शन में देखिए आपका तीसरा वाला क्या हो जाएगा, सही जवाब इसका हो जाएगा, ठीक है। आपके सामने अगला जो बारह नंबर का सवाल है, ये जितने भी आपको सवाल लगा रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट है, आप इन सभी सवालों को दो तीन बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए साइन टू ए बराबर टू साइन ए तब सत्य है जबकि ए का मान आपको बताना है कि इसमें ए का कितना मान लिया जाए कि आपका ये दोनों पक्ष आपका बराबर हो। देखिए इसको आप कैसे लगाएंगे, आपका एक तरीका तो ये है कि आप यहाँ पे जीरो अंश, पैंतालीस अंश, तीस अंश और साठ अंश मान रख के देखिए कि किस पे ये मान बराबर हो रहा है। एक तरीका आपको बताते हैं कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए। अब क्या करें, देखिए साइन टू ए का एक फार्मूला होता है, ये होता है two sine A into cos A होता है, ये फार्मूला होता है, बराबर टू साइन ए होता है। देखिए दो से दो आपका कट जाएगा, साइन ए से साइन ए कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा कास ए, यहाँ पे अब कट गया है तो यहाँ पे कितना बचेगा, एक बच जाएगा आपका। अब देखिए कास के रूप में बताइए कितना का मान एक होता है, तो कास जीरो अंश का मान क्या होता है, एक होता है, तो कास से कास हटेगा तो ए बराबर कितना हो जाएगा, जीरो अंश हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दूसरा तरीका आपको जो बता रहे थे क्या था कि यहाँ से आपको जीरो अंश इसमें रख के देखेंगे कि दोनों पक्षों का मान बराबर आ रहा है कि नहीं, जिस पे यह मान बराबर आ जाएगा तो सही हो जाएगा आंसर। चलिए आपको ये तरीका भी बता देते हैं कि जैसे ये आपको न फार्मूला भूल जाए तो ये विधि आप वहाँ पे लगा सकें। यहाँ पे क्या करना है कि साइन टू गुणे ए की जगह कितना रखना है, जीरो, तो जीरो अंश रख लीजिए, बराबर दो साइन ए की जगह जीरो अंश तो जीरो अंश रख के देखिए। देखिए साइन दो का जीरो में गुणा करेंगे तो जीरो होगा और टू साइन जीरो अंश। अब बताइए साइन जीरो अंश का मान कितना होता है, तो साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है, दो गुणे साइन जीरो अंश का मान जीरो, तो जीरो बराबर जीरो। तो आपका ये सिर्फ जीरो अंश पे ही ये दोनों मान बराबर होगा और किसी भी ये मान बराबर नहीं होगा, इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए आपके सामने जो अगला नंबर का सवाल है तेरह नंबर का, इसका इसको भी इंपॉर्टेंट कर लीजिए एकदम। यदि फोर टेन थीटा बराबर तीन है तो four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta बराबर होगा। अब इस सवाल को देखिए आप कैसे लगाएंगे, तो चलिए आपको बताते हैं और समझाते हैं कि इस सवाल को आपको कैसे लगाना है।
देखिए यहाँ पे एक चीज़ दिया है आपका कि फोर टेन थीटा बराबर तीन है, तो यहाँ पे क्या करेंगे कि पहले यहाँ पे फोर टेन थीटा बराबर देखिए कितना है, तीन है तो तीन रखिए, और टेन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, चार को पक्षांतर करेंगे तो तीन बटा के चार हो जाएगा। इसका मतलब हुआ कि टेन थीटा जहाँ पे रहेगा वहाँ पे तीन बटा के चार रख सकते हैं। अब देखिए इस सवाल को हल करना है तो कैसे हल करेंगे, तो देखिए four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta, ठीक। अब देखिए आप इसको चाहे तो पाइथागोरस प्रमेय लंब कर्ण आधार निकाल के साइन थीटा कास थीटा का मान निकाल के यहाँ पे इसको हल कर सकते हैं, या इसके अलावा क्या कर सकते हैं कि यहाँ से आप साइन देखिए टेन थीटा है तो यहाँ से कास कॉमन ले लीजिए, जब कास कॉमन लेंगे तो ये कास कॉमन ले लीजिए यहाँ से, जब कास कॉमन लेंगे आप देखिए यहाँ से जैसे ही कास कॉमन लेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा, फोर बचेगा, साइन थीटा है तो साइन थीटा इसके बटा में क्या हो जाएगा, कास थीटा हो जाएगा, और माइनस यहाँ से कास बाहर निकल गया तो यहाँ पे एक बचेगा सिर्फ। इसी प्रकार से हर में भी वही काम करना है, कास कॉमन लेना है आपको, कास कॉमन लीजिए तो यहाँ पे फोर बचेगा, यहाँ पे साइन थीटा अपान यहाँ पे क्या हो जाएगा, जैसे ही कास कॉमन लेंगे तो साइन के नीचे कास आ जाएगा आपका कास थीटा, और यहाँ पे प्लस एक है तो प्लस एक कर लीजिए। देखिए कास से कास कट जाएगा, यहाँ पे देखिए आपका क्या होगा कि four sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा और माइनस एक upon four sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा और क्या प्लस एक। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, अब मान रख के हल कर लीजिए। देखिए फोर टेन थीटा का मान कितना है, टेन थीटा का मान तीन बटा के चार है, तो यहाँ पर तीन बटा के चार रख के हल कीजिए। देखिए तीन बटा के चार माइनस एक अपान फोर गुणे टेन थीटा का मान तीन बटा के चार, तीन बटा के चार और प्लस एक है तो प्लस एक कर लीजिए। देखिए चार से चार कट जाएगा, नीचे भी चार से चार कटेगा तो ऊपर बचेगा तीन माइनस एक बचेगा और नीचे तीन है प्लस एक बचेगा। देखिए तीन में से एक जाएगा दो हो जाएगा, तीन एक कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। इसको कटा के सिंपल कर लीजिए। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार, आपका एक बटा के दो हो जाएगा। कितना हुआ आंसर, एक बटा के दो हुआ। इसका सही जवाब चलिए देखते हैं, एक बटा के दो दिया कहाँ पे, तो इसका तीसरा वाला क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इन सवालों को आपको लगाना था। देखिए अब चौदह नंबर के सवाल को यहाँ पे देखते हैं कि sec A plus tan A, अगले क्वेश्चन में वन माइनस साइन ए का मान होगा। ऑप्शन को ध्यान से देखिए और ऑप्शन को देखते हुए इस प्रश्न को लगाना रहता है। अब देखिए इस सवाल को आपको बताते हैं कि कैसे आप सवाल को लगाएंगे। तो पहले नंबर पर देखिए यहाँ पे क्या है आपका sec A plus tan A, अगले कोष्टक में क्या है वन माइनस साइन ए है। ठीक है, अब देखिए आप पहले क्या करेंगे, सेक ए को चेंज करेंगे। तो आप सभी को यह फार्मूला कई बार बता चुके हैं कि सेक ए को आप जो लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं, वन अपान कास ए लिख सकते हैं।
प्लस इसी तरह टेन ए को क्या लिख सकते हैं, टेन ए को लिखा जाता है sine A upon cos A लिखा जाता है। कोष्टक बंद कर लीजिएगा, वन माइनस क्या हो जाएगा, ये साइन ए हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए हर बराबर है आपका, तो क्या हो जाएगा one plus sine A upon cos A हो जाएगा। यहाँ पे कोष्टक ये बंद हो जाएगा, अगले कोष्टक में वन माइनस साइन ए है, ठीक है। अब देखिए क्या करना है आपको, अंश का अंश में गुणा कर लीजिए। तो देखिए अंश का अंश में गुणा करेंगे तो एक वन प्लस ए, मतलब इस फार्मूले के रूप में आपको ये दिखाई दे रहा होगा ए प्लस बी, अगले कोष्टक में ए माइनस बी इस रूप में दिखाई दे रहा है, तो इसे आप क्या लिख सकते हैं, A square minus B square इस रूप में लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पे देखिए आपको यही चीज़ है, तो यहाँ पे एक का स्क्वायर एक हो जाएगा माइनस बी की जगह क्या है साइन है तो साइन स्क्वायर हो जाएगा अपान ये कास ए है तो कास ए हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अंश का इसमें इसका गुणा करने के बाद ये हुआ है। अब देखिए one minus sine square A को क्या लिखा जाता है, तो आप सभी को पता है कि one minus sine square A को लिखा जाता है cos square A upon cos A, ठीक है। कास स्क्वायर ए का मतलब कास को आप क्या कर सकते हैं, गुणा में दो बार लिख सकते हैं, इस प्रकार भी लिखा जाता है इसको, अपान कास ए लिख लेंगे इसे। देखिए कास ए से कास ए कटेगा तो यहाँ पे कितना बचेगा आपका, कास ए बचेगा। यहाँ पे आपका कितना आया कास ए। चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि कास ए कहाँ पे लिखा है, तो ऑप्शन देखिए ये आपका ये चौथा नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए पांचवा नंबर का जो सवाल है, ध्यान दीजिएगा, अरे सॉरी दोस्तों पंद्रह नंबर का सवाल देखिए। यदि त्रिज्या सात सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के त्रिज्य खंड का कोण दिया साठ अंश है, तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल यहाँ पे पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे जब सवाल देखेंगे तो सवाल में इस सवाल को हल नहीं किया है, बस आपसे पूछा क्या है कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है। यहाँ पे देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला आपको बताते हैं और इसे याद भी रखिएगा। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है देखिए क्या होता है, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर ये होता है। देखिए यहाँ पे आपका त्रिज्या का मान और कोण का मान रख के सवाल को हल नहीं किया, बस आपको फार्मूला पूछा इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में देखेंगे तो इसको आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि pi r square theta upon तीन सौ साठ भी लिखा जा सकता है, इसलिए कि पाई आर स्क्वायर आर का थीटा में गुणा करेंगे तो पाई आर स्क्वायर थीटा बटा के तीन सौ साठ, इसका सही जवाब क्या होगा, पहले वाला नंबर का सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए आप सोलह नंबर के सवाल को ध्यान दीजिएगा। देखिए ये सवाल आपको कैसे लगाना है कि एक सुराही निम्नलिखित का संयोजन होता है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के लगाइए कि एक गोला और एक बेलन होगा, एक अर्धगोला और एक बेलन होगा, दो अर्धगोला या एक बेलन और एक शंकु होता है। देखिए आपको सुराही बना के बताते हैं कि देखिए ये क्या होता है कि इस प्रकार से होता है और यहाँ से ऐसे ये क्या होता है कि इस प्रकार से ये होता है। तो ऊपर वाला भाग देखेंगे तो ये क्या होता है आपका बेलन के आकार का होता है और ये नीचे का जो भाग होता है गोला, गोले के आकार का होता है। तो इसका मतलब एक बेलन होता है, इसमें एक गोला होता है। इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा कि इसमें एक गोला और एक बेलन होता है। यानी सुराही के जो आकार होता है उसका संयोजन जो होता है एक गोला और एक बेलन से मिलकर बना होता है। इसका सही जवाब फर्स्ट वाला हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर का सवाल, एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्याओं का माध्य आपको बताना है कि इसका माध्य क्या होगा। इसका देखिए माध्य आप कैसे बताएंगे, तो पहले आप एक से लेकर दस तक जो धनात्मक विषम संख्या है उसका पहले लिखिए कि एक से दस तक के विषम संख्या कौन सा होगा। तो इसके बीच में देखिए एक होता है, तीन होगा, पाँच, सात और नौ होगा, यही होगा। माध्य बराबर क्या होता है कि देखिए आपको फार्मूला एक बार बता देते हैं, सभी पदों का योग, सभी पदों का योग अपान पदों की संख्या, पदों की संख्या, ठीक है। सभी पदों का योग मतलब सबको जोड़ लीजिए, एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ, सभी को जोड़ेंगे अपान पदों की संख्या मतलब देखिए गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच गए तो यहाँ पे पाँच हो जाएगा। अब ऊपर जोड़ लीजिए देखिए तीन एक चार तो पाँच नौ हो जाएगा, नौ सात सोलह और नौ पच्चीस, कितना हो जाएगा पच्चीस अपान पाँच, पाँच से पाँच के पाँच, पाँच हाँ पच्चीस, कितने बार में कटेगा पाँच बार में। इसका सही जवाब क्या होगा, चौथे नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपका अट्ठारह नंबर का सवाल क्या है कि आंकड़ों तेरह पंद्रह सोलह सत्रह उन्नीस बीस की माध्यिका आपको बताना है कि इसकी माध्यिका क्या होगा। ये एकदम सिंपल सा सवाल होता है। माध्यिका देखिए इसका बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। आपको क्या करना है कि इसको आरोही या अवरोही क्रम में पहले लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे जब एक सीरीज देखेंगे तो ये बढ़ते क्रम में लिखा गया है। और यहाँ पे जब आपको माध्यिका पूछे तो माध्यिका में क्या करते हैं कि आधा पहले गिनिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः संख्या दिया है, छः संख्या में से आधा इधर छोड़ दीजिएगा और आधा इधर छोड़ दीजिएगा, बीच में ये दो संख्या जो बच रहा है इन दोनों का योग करके क्या कीजिएगा कि सोलह प्लस सत्रह में योग करके बस दो का भाग दे दीजिएगा। तो देखिए सात और छः कितना हो जाएगा तेरह, दो एक तीन एक, मतलब तैंतीस बटा के दो हो जाएगा। कितना होगा तैंतीस बटा के दो हो जाएगा। तो इसका सही जवाब देखिए तैंतीस कहाँ पे दिया, तो तीसरा नंबर का सवाल सही हो जाएगा। जब भी माध्यिका पूछे तो आपको इसी प्रकार से सवाल लगाना है, और माध्य पूछे तो आपको जैसे अभी समझाए हैं तो उस प्रकार से माध्य को ऐसे लगाना रहता है, और माध्यिका पूछे तो ऐसे सवाल को लगाना है। अगला सवाल उन्नीस नंबर का देखिए, यदि कुछ प्रेक्षणों का माध्य सत्ताईस तथा बहुलक पैंतालीस है तो माध्यिका होगी। यहाँ पे देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पे आपका फार्मूला बस एक होता है कि बहुलक बराबर बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, यह फार्मूला होता है। अब इसी पे आपको क्या करना है, हल करना है। बहुलक दिया है आपका पैंतालीस, तो पैंतालीस कर लीजिए। तीन गुणे माध्यिका ज्ञात करना है तो माध्यिका यहाँ पे रहने दीजिए, माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है, माध्य दिया है सत्ताईस, तो सत्ताईस कर लीजिए। यहाँ पे पैंतालीस है बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस इसका गुणा कर, कर लीजिए, दो सात चौदह, दो दूना चार एक पाँच। अब माइनस चौवन को पक्षांतर कीजिए, यहाँ पे पैंतालीस है माइनस पैंतालीस चौवन इधर आ गया तो प्लस हो जाएगा पैंतालीस चौवन, तीन गुणे माध्यिका। अब देखिए पैंतालीस में चौवन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, निन्यानवे होगा, बराबर तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका तीन को पक्षांतर कीजिएगा तो निन्यानवे, ये तीन बटा में आ जाएगा, तीन यहाँ पे हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा माध्यिका। तीन से तीन से कितने बार में, तैंतीस बार में कटेगा तो यहाँ पे हो जाएगा तैंतीस, ये हो जाएगा आपका माध्यिका। ठीक है, तो आपका माध्यिका कितना आया, तैंतीस। तो इसका सही जवाब देखिए तैंतीस, सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपके सामने, अगला नंबर का जो सवाल है बीसवां नंबर का, कि जब एक पासे को फेंका जाता है तो तीन से छोटी एक विषम संख्या आने की प्रायिकता पूछ रहा है। अब देखिए जब एक पासे को आप फेंकेंगे तो उसकी घटना घटने की जो संभावना होती है कितना हो सकता है, तो देखिए एक बार पासे को फेंकेंगे तो एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, पाँच या छः। एक पासे में छः ये इस प्रकार से अंक निर्धारित किए जाते हैं। तीन से छोटी आने, तीन से छोट, तीन से छोटी एक विषम संख्या आने की, देखिए तीन से छोटा एक विषम संख्या सिर्फ एक है, यानी कि इसकी घटना घटने की प्रायिकता कितना है, एक। और टोटल घटनाएं कितनी है तो गिनेंगे तो टोटल छः है, तो कितना हो जाएगा, एक बटा के छः हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको प्रश्नों को जो बताए हैं आप इन प्रश्नों को जरूर ध्यान दीजिएगा। अब चलिए खंड ब के जितने भी सवाल है आपको हल कराते हैं। फ्रेंड्स देखिए आप इस मॉडल पेपर का, ठीक है, इस मॉडल पेपर का संपूर्ण हल आप जरूर करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, आपको बार बार ये चीज़ बता रहे हैं कि बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम सवाल जो होते हैं आपके जो यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया जाता है उसी में से पूछा जाता है। तो आपको यहाँ पे सभी सवाल हल कराएंगे। आप इस वीडियो को एक दो बार जरूर देख के ही इसको हल कर लीजिए और इसे हल करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, देखिए आपका पहला नंबर सवाल खंड ब का स्टार्ट होता है कि आपको पहले नंबर पर सभी खंड करना है और प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर का रहने वाला है। आपका देखिए क वाला सवाल क्या है कि स्पष्ट कीजिए कि तीन गुणे पाँच गुणे सात प्लस सात एक भाज्य संख्या है और क्यों है ये बताना है आपको। देखिए यहाँ पे आपका सवाल दिया है, आपको देखिए इसको हल कैसे करना है। तो देखिए तीन गुणे पाँच गुणे सात गुणे प्लस सात है। यहाँ पे देखिए इसको देखेंगे तो पूरा एक पद हो जाएगा, यहाँ पे दूसरा पद हो जाएगा, तो दोनों में देखिए यहाँ से सात और यहाँ से सात दोनों में कॉमन है तो सात कॉमन ले लीजिए। यहाँ बचेगा तीन गुणे पाँच प्लस यहाँ से सात बाहर निकल गया तो एक बचेगा। अब देखिए सात बाहर होने का मतलब क्या होगा कि इसमें यदि पूरी संख्या में यहाँ पे लिखेंगे कि अतः, यहाँ लिखिएगा अतः सात गुणे तीन गुणे पाँच प्लस वन में सात से भाग देने पर यह संख्या विभाज्य हो जाती है, हो जाएगी, हो जाएगी, ठीक है, हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि इस संख्या सात उभयनिष्ठ गुणनखंड है, उभयनिष्ठ गुणनखंड, गुणनखंड है। इस प्रकार से आपको पूरा लाइन पहले यहाँ पे कॉमन लेके इस प्रकार से यदि आप लिखते हैं तभी जाके इस पे पूरा दो नंबर आपको मिलेगा। इसलिए कि आपको यहाँ पे पूछा क्यों है, यहाँ पे आपको कारण बताना पड़ेगा कि क्यों है। तो क्यों है कि यहाँ से सात आपका दोनों में से कॉमन है तो इसका मतलब सात से इसमें भाग देंगे तो पूरी संख्या सात से आपका कट जाएगा। यही आपका कारण आपको इस प्रकार से लिखना पड़ेगा, ठीक है। देखिए आपका अगला सवाल क्या है, ख वाला है। आप इसको कैसे क्या करेंगे कि काट थीटा बराबर सात बटा के आठ तो वन प्लस साइन थीटा अगले question one minus sine theta upon one plus cos theta अगले question one minus cos theta का मान निकालना। ये टोटल कितने नंबर का है, दो नंबर का है। और देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, ठीक है, बहुत सिंपल सा सवाल है, आपको सिंपल तरीका से सिखाएंगे, बस इसको आप जरूर देखिए। देखिए अभी तक आप मैथ में कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो इस पेपर को जरूर आप हल करके चले जाइए, आप मैक्सिमम सवाल बोर्ड के एग्जाम में करके आएंगे, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को आपको लगाना है तो लगाएंगे कैसे, तो यहाँ पे देखिए आपका दिया क्या है कि काट थीटा दिया है, क्या दिया है कि काट थीटा बराबर दिया है सात बटा के आठ दिया है। और आपको जो मान ज्ञात करना है, ज्ञात किसका करना है कि वन प्लस साइन थीटा, अगले कोष्टक में क्या है one minus sine theta upon one plus cos theta, अगले कोष्टक में क्या है वन माइनस कास थीटा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ बस ध्यान दीजिएगा, आप क्या करना है कि जब भी कोई फार्मूला यहाँ पे प्रयोग कीजिएगा तो उस फार्मूला को यहाँ पे दिखाते रहिएगा। अब देखिए यहाँ पे फार्मूला क्या है कि ए प्लस बी एक कोष्टक में, अगले कोष्टक में ए माइनस बी, इसे क्या लिख सकते हैं आप हैं A square minus B square लिखा जा सकता है। अब देखिए जब लिखा जा सकता है तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप कि देखिए एक क्वेश्चन में ए प्लस बी, एक क्वेश्चन में ए माइनस बी है, यानी एक का स्क्वायर एक हो जाएगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा होगा अपान। इसी तरह इसको क्या करेंगे, एक कोष्टक ए प्लस बी, एक कोष्टक ए माइनस बी, तो एक का स्क्वायर करेंगे एक माइनस कास का करेंगे तो कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब यहाँ पे फार्मूला देखिए कि चूंकि one minus sine square theta रहेगा तो उसे आप क्या लिख सकते हैं, कास थीटा। और यदि आपका one minus cos square theta रहेगा तो उसे क्या लिख सकते हैं आप, साइन थीटा लिख सकते हैं। ठीक है, स्क्वायर में रहता है ना, ये स्क्वायर में रहेगा, इसको ध्यान दीजिएगा। चलिए आप यहाँ पे मान रख लेते हैं। देखिए one minus sine square theta की क्या लिख सकते हैं, कास स्क्वायर लिखा जा सकता है, cos square theta upon one minus cos square को क्या लिखा लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर लिख सकते हैं। अब ध्यान दीजिए क्या करना है यहाँ पे कि कास स्क्वायर यहाँ पे स्क्वायर है तो इससे आप लिखिएगा cos theta upon sine theta, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिएगा पूरे पे होल स्क्वायर, इसलिए कि इस पे भी स्क्वायर है यहाँ पे स्क्वायर है, तो इसको आप एक कोष्टक में करके होल स्क्वायर कर लेंगे। Cos theta upon sine theta को क्या लिख सकते हैं आप, काट थीटा, और यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए काट थीटा का मान यहाँ पे दिया है सात बटा के आठ, यहाँ पे लिखिए सात बटा के आठ, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे सात के स्क्वायर सात सत्ते उनचास हो जाएगा, आठ के स्क्वायर अट्ठा चौंसठ हो जाएगा, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे सवाल को लगाना था, तो इस सवाल को इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा जैसे बताए हैं। जितने भी फार्मूला का प्रयोग करते चले जाइएगा तो ब्लैक पेन से दाहिने साइड में आप कोष्टक बना के उन फार्मूलों को लिखते चले जाइएगा कि ये ये फार्मूला इसमें इस सवाल में प्रयोग किया गया है। यह भी सवाल आपका कितने नंबर का था, तो दो नंबर का था। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है ग, इस सवाल को देखिए आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे दिया है कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात की करना है आपको। ये दो नंबर का है। बस एक चीज़ यहाँ पे कंसेप्ट सिखाएंगे, वो कंसेप्ट यदि आप सीख गए और जान गए तो आप आसानी से इस सवाल को लगा सकते हैं। बस आप यहाँ पे देखते रहिए। देखिए ये आपका सवाल है, तो यहाँ पे देखिए पहले लिखा है कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन, तो पहले आप क्या करते हैं कि घन की भुजा ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप क्या करेंगे, घन का आयतन का फार्मूला लगाइएगा। घन का आयतन, घन का आयतन का फार्मूला होता है भुजा पे तीन घात, भुजा पे तीन घात। तो घन का आयतन कितना दिया है, चौंसठ दिया है, तो चौंसठ रखेंगे यहाँ पे भुजा पे तीन घात हो जाएगा। अब लिखेंगे दोनों पक्षों का घनमूल लेने पर क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों का घनमूल लेने पर, ठीक है, घनमूल लेने पर। तो अब देखिए यहाँ पे घनमूल ले लीजिए चौंसठ, तो घनमूल में तीन बनाना पड़ता है और यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा भुजा, तीन घात है तीन कर लीजिए। देखिए चौंसठ का घनमूल आप सभी को पता है कि चार होता है और ये कितना हो जाएगा आपका भुजा हो जाएगा, यानी आपको भुजा पता चल गया ये है। अब यहाँ पे एक चीज़ बता ध्यान देना है कि संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है जिससे प्राप्त घनाभ। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है घनाभ, तो देखिए घनाभ में क्या होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि घनाभ में जो होता है आपकी लंबाई आता है, चौड़ाई आता है, ऊंचाई होता है। यहाँ पे देखिए जो लंबाई हो जाएगा घनाभ का जो लंबाई होगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो घनाभ की लंबाई होगा वो घन के जो दो भुजा है उसको योग करना है, संलग्न करना है, जोड़ना है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए एक भुजा चार है और दूसरी भुजा भी कितना है चार है, तो चार चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। यानी कि इसकी लंबाई तो आठ सेंटीमीटर हो जाएगा, लेकिन चौड़ाई देखिए क्या रहेगा आपका, तो चौड़ाई रहेगा आपका, चौड़ाई सिर्फ चार सेंटीमीटर ही रहेगा। और ऊंचाई कितना रहेगा इसका, तो ऊंचाई भी आपका कितना रहेगा चार सेंटीमीटर ही रहेगा। यानी कि आपका जो घनाभ की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई जो होता है वो बराबर रहेगा, बस लंबाई में क्या होगा, घनाभ की लंबाई में आपका बदल जाएगा। क्यों बदलेगा कि यहाँ पे दिया है संलग्न करने पर, दो घनों का आपस में संलग्न करेंगे तो उसकी लंबाई क्या होगा बदल जाएगा। तो एक घन की भुजा यदि चार है तो दूसरी घन की भुजा भी चार होगा, दोनों को चार चार जोड़ देंगे। अब देखिए यहाँ पे पूछ क्या रहा है कि प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो यहाँ पे इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं। तो देखिए पहले यहाँ पे आपको बता देते हैं कि लंबाई को यल से दिखाते हैं, चौड़ाई को बी से और ऊंचाई को एच से दिखाते हैं। अब यहाँ पे घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो देखिए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फार्मूला क्या होता है, चलिए फार्मूला लिख देते हैं। ये होता है दो कोष्ठ में L B plus B H plus H L. ये फार्मूला आप सभी को याद हो गया होगा। यहाँ पे रख के हल करते हैं। देखिए दो कोष्ठ में यल का मान दिया है यहाँ पे आठ, तो आठ रखेंगे, आठ गुणे बी का मान चार है तो चार कर लीजिए, बी का मान चार है गुणे यहाँ पे चार हो जाएगा प्लस एच का मान चार है, यल का मान आठ है, बस हल कर लीजिए। देखिए दो कोष्ठ में देखिए आठ चौक को बत्तीस, आठ चौक को बत्तीस, ठीक है, चार चौक को सोलह, आठ चौक को बत्तीस। अब सबको जोड़ लीजिए, चलिए जोड़ के देखते हैं कितना होता है। दो, देखिए जोड़िए, देखिए दो छः दो आठ, आठ दो दस, तीन एक चार, चार तीन सात एक आठ, ठीक है, अस्सी। और यहाँ पे कोष्टक के बाद कोई चिन्ह नहीं रहता तो गुणा को हो जाएगा, ठीक है, दो आठ है सोलह, एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। यानी घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा, जब दो घन के जब दो घन को आपस में संलग्न करेंगे और जो घनाभ बनेगा तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होगा 160 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। इस प्रकार से आपको पूरे सवाल को लगाना था। तो जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगा के आइएगा तो आपको पूरे इस प्रश्न पे दो नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल जो आपका है, निम्न आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी सवाल करा रहे हैं इन सवालों को आप एक दो बार जरूर हल कर लीजिए, ठीक है। इसको आप स्किप करके मत जाइएगा, आपको बार बार बोल रहे हैं कि पूरे वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। बहुत मेहनत करके सभी वीडियो को मतलब सभी क्वेश्चन को करा रहे हैं, तो इसको एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। यही सब सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अभी तक कुछ भी मैथ में नहीं पढ़े हैं तो इस वीडियो को सिर्फ आप देख लीजिए, आप अच्छे नंबरों से बोर्ड के एग्जाम में पास होंगे। अब देखिए यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया है बारंबारता, इस तरह आप बोर्ड के एग्जाम में आपको सवाल मिलेगा तो आप इस सवाल को कैसे हल करेंगे। जैसे आपको सिखा रहे हैं इस प्रकार से इस सवाल को आप लगा लीजिएगा। देखिए पहले नंबर पे यहाँ पे लिखिएगा वर्ग अंतराल, क्या लिखना है आपको, वर्ग अंतराल लिखना है, अंतराल। फिर इसके बाद लिखिएगा यहाँ पे बारंबारता लिखिएगा, बारंबारता, ठीक है। अब स्केल से क्या कीजिएगा कि इस तरह आप लाइन खींचिएगा, ठीक है। देखिए पूरे सवाल को आपको अच्छे से बता रहे हैं, ठीक है, कि जैसे आप बोर्ड के एग्जाम में किसी प्रकार का आपको प्रॉब्लम ना हो। अब यहाँ पे देखिए कितना कितना दिया है, तो दस से बीस दिया है, बीस से तीस दिया है, तीस से चालीस दिया है और चालीस से पचास, मतलब जो यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया उसे ही लिख रहे हैं। चालीस से पचास है, पचास से साठ है, साठ से सत्तर है, ठीक है। गिन लीजिए, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः है, एक दो तीन चार पाँच छः है, ठीक है। लिखते समय एक बार मिला लीजिएगा। देखिए यहाँ पे दो है, सात है, बारह है, पंद्रह है, आठ है, छः है, दो सात बारह, दो सात बारह, पंद्रह आठ छः, पंद्रह आठ छः, इस तरह मिला लीजिएगा। अब देखिए जब भी आपको माध्य ज्ञात करना पड़ेगा, वर्ग अंतराल देगा तो आपको मध्य बिंदु ज्ञात करना पड़ता है। तो यहाँ पे लिखिएगा मध्य बिंदु, मध्य, चलिए यहाँ पे लिख लीजिएगा, थोड़ा सही से लिखिएगा, मध्य बिंदु, मध्य बिंदु, ठीक है। अब मध्य बिंदु को यक्स से दिखाते हैं, यक्स बराबर होता है L one plus L two बटा के दो। एल वन का मान देखिए, इधर का जो मान होता है एल वन होता है और ये जो होता है एल टू होता है। अब स्केल से क्या कीजिएगा कि ऐसे बोर्ड के एग्जाम में खींच लीजिएगा चिन्ह, ठीक है, ठीक है। देखिए इस तरह बोर्ड के एग्जाम में खींचिएगा।
ठीक है। अब यहाँ से क्या कीजिएगा कि थोड़ा सा यहाँ से लाइन छोड़ के ऐसे खींच लीजिएगा, ठीक। इतना खींचने के बाद देखिए आपको क्या करना है, सिर्फ एक मान यहाँ पे दिखा दीजिएगा कि L one plus L two मतलब दस प्लस बीस बटा के क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीस बटा के दो होगा ना, दस और बीस जोड़ेंगे तीस और भाग देंगे तो पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, देखिए आप बीस में से दस घटाएंगे दस आएगा, तीस में से बीस घटाएंगे दस, चालीस में, मतलब इसमें घटा के देख लीजिए दस दस का अंतर आएगा। एक बार इसको दिखाने के बाद आप क्या कीजिएगा, पंद्रह में दस जोड़ दीजिएगा क्रम से, जैसे बता रहे पंद्रह में दस जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, फिर पच्चीस में दस जोड़ दीजिएगा आपको हो जाएगा पैंतीस, जिससे आपको बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, दो जोड़ के दो का भाग देने की जरूरत नहीं पड़ेगा, सिर्फ एक बार दिखा दीजिएगा सब, फिर दस दस जोड़ते चले जाइएगा। इसमें दस जोड़ दीजिएगा पैंतालीस हो जाएगा, फिर दस जोड़ दीजिएगा पचपन हो जाएगा, फिर इसके बाद दस जोड़ दीजिएगा यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, दस जोड़ने के बाद पैंसठ हो जाएगा। इतना करने के बाद आप देखिए अगला स्टेप में आप क्या कीजिएगा, इस तरह फिर एक लाइन खींच लीजिएगा पूरे माथे तक, ठीक। अब खींचने के बाद देखिए अब आपको क्या करना है, अगला स्टेप देखिए यहाँ पे ये आपका बारंबारता को यफ से दिखाते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यफ गुणे यक्स ज्ञात करना पड़ेगा। इसका मतलब दो गुणे पंद्रह, यानी दो के गुणा पंद्रह में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह दूना के तीस हो जाएगा, और सात के गुणा पच्चीस में करिएगा तो पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर होता है। फिर बारह के गुणा पैंतीस में कीजिएगा तो कितना होता है, चार सौ बीस हो जाएगा, गुणा कर लीजिएगा ना, पंद्रह का पैंतालीस में गुणा कर लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, छः सौ पचहत्तर, और आठ के गुणा पचपन में कर लीजिएगा तो चार सौ चालीस, और छः के गुणा यहाँ पे पैंसठ में कीजिएगा तो देखिए छः पाँच तीस, छः छः का छत्तीस, तीन उनतालीस, यानी तीन सौ नब्बे हो जाएगा। अब देखिए इसमें फिर क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आप लाइन इस प्रकार से खींच लीजिएगा, ठीक। ये लाइन थोड़ा सा ध्यान से देख के खींचिएगा, बड़ा ना हो, ठीक है। अब यहाँ से सिग्मा एफ ज्ञात करेंगे। सिग्मा एफ का मतलब होता है इन सभी का योग। जब इन सभी को दो सात बारह पंद्रह आठ छः जोड़ेंगे तो आपका आएगा पचास, ठीक है। और यहाँ से सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करता है। सिग्मा एफ एक्स का मतलब होता है कि इन सभी को जोड़ेंगे, यानी तीस, एक सौ पचहत्तर, चार सौ बीस, छः सौ पचहत्तर, चार सौ बीस और तीन सौ नब्बे जोड़ लीजिएगा तो आपका आएगा दो हज़ार एक सौ तीस आ जाएगा। अब आपको क्या ज्ञात करना है, माध्य। तो देखिए माध्य बराबर आपका क्या होता है फार्मूला, देखिए समांतर माध्य कहे या माध्य कहे, सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ आता है। अब सिग्मा एफ एक्स का मान कितना दिया है कि दो हज़ार एक सौ तीस बटा के पचास है। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे दो सौ तेरह बटा के पाँच, पाँच से कटा लीजिएगा, देखिए पाँच चौक को बीस, पाँच दुना के दस और पाँच छः का तीस, यानी कि बयालीस दशमलव छः आ जाएगा। इस प्रकार से लास्ट में आप क्या कीजिएगा, इसको घेर लीजिएगा और यहीं पे इसका आंसर इस तरह लिख लीजिएगा। तो जैसे बताएं इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में इस सवाल को एकदम डिटेल में हल कीजिएगा, आपका एक नंबर भी इस सवाल पे नहीं कटेगा और टीचर खुश हो के आपको नंबर देगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं।
देखिए अगला नंबर का सवाल ध्यान दीजिए, ये अब है आपका कि बिंदु माइनस चार कामा छः बिंदु माइनस छः कामा दस और तीन कामा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। यानी कहने का मतलब कि ये वाला जो बिंदु है ए और बी को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जैसे बता रहे हैं इस तरह आप लगा के चले आइएगा। अब देखिए जैसे ये सवाल आपको लगाना है तो जैसे अंगिया लगाना, आप प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा, ठीक है। प्रश्नोत्तर संख्या मत लिखना भूलिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या आप लिख लीजिएगा, सिर्फ यहाँ पे सवाल बता रहे हैं। आप एक रेखा इस तरह खींचिएगा, यहाँ पे ए दीजिएगा, यहाँ पे बी दे दीजिएगा। देखिए ए और बी दिया है तो ए और बी दे दीजिएगा। यहाँ पे दिया माइनस छः कामा दस और दिया है तीन कामा माइनस आठ, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये बिंदु कहीं बीच में यहाँ पे पी एक बिंदु ले लीजिएगा और ये माइनस छः का माइनस चार कामा छः है तो माइनस चार कामा छः दिखा दीजिएगा। और देखिए किस अनुपात में विभाजित करता है, तो आप मान लीजिएगा कि इसको एम वन और एम टू के अनुपात में क्या कर रहा है, विभाजित कर रहा है, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे मान लीजिएगा कि माना माना, ठीक है। देखिए ये जो है माइनस चार कामा छः, ठीक है, माइनस चार कामा छः बिंदु बिंदु आपका क्या हुआ, ए वाला जो हुआ कि माइनस छः कामा दस तथा तथा बी तीन कामा माइनस आठ को आठ को यम वन अनुपाते यम टू में विभाजित करता है। बस इस तरह आपको मान लेना, मतलब जो ये लाइन पूछता है उसी को मानना है, विभाजित करता है, विभाजित करता है, इस तरह मान लेंगे आप। अब मानने के बाद देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे क्या कि अंतर्विभाजन का फार्मूला लगाएंगे, तो यहाँ पे लिखिएगा अंतर्विभाजन, अंतर्विभाजन। अब देखिए अंतर्विभाजन का फार्मूला क्या होता है कि यक्स कामा वाई बराबर होता है formula M one M one x two plus M two x one upon M one plus M two, दोनों का योग हो जाएगा comma M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, अंतर्विभाजन का फार्मूला का ये होता है। अब बस जहाँ पे जो है मान रख लीजिए। देखिए मान कैसे रखेंगे, देखिए ये यक्स वन का मान मान लीजिएगा, ये वाई वन का, ये यक्स टू का, ये वाई टू का, ये यक्स है और ये वाई का मान है। जहाँ पे जो मान है वहाँ पे रख लीजिए। देखिए यहाँ पे कितना रखेंगे, माइनस चार का छः रखिएगा बराबर यम वन का मान कितना है, तो यम वन का मान यम वन है गुणे यक्स टू का मान कितना है, तो यक्स टू का मान तीन है तो तीन रख लीजिए, प्लस यम टू का मान तो यम टू है, यक्स वन का मान माइनस छः है तो माइनस छः, देखिए माइनस रहेगा तो कोष्टक में रखिएगा इसे, ठीक है, M one plus M two कर लीजिए, कामा यम वन का मान यम वन है, वाई टू का मान कितना है तो वाई टू का मान माइनस आठ है तो माइनस आठ रखिए, प्लस एम टू का मान तो एम टू है गुणे वाई वन का मान दस है तो दस कर लीजिए upon M one plus एम टू कर लीजिए, M one plus M two कर लीजिए, ठीक है, कोष्टक बंद कर लीजिए। अब देखिए आपको क्या करना है कि देखिए जब ये हल करते हैं तो पूरे x का मान होता है, किसका मान होता है, ये वाला मान जो होता है x का होता है, ये मान y का होता है, और यहाँ पे ये x का मान है, ये y का। तो आप क्या करेंगे कि x से x का तुलना करेंगे, y का y का। तो आप सिर्फ एक एक तुलना करना रहता है, चाहे आप x का x के साथ तुलना कर लीजिएगा या y के साथ y से। तो हम क्या करते हैं, x का x के साथ तुलना करने पर यहाँ पर लिख देंगे दोनों पक्षों की तुलना करने पर क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों की तुलना करने पर, तुलना करने पर जैसे लगा रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तुलना करने पे लिखिएगा, जब तुलना करने पे लिखेंगे तो माइनस चार किसके बराबर हो जाएगा, ये होगा आपका एम वन तीन प्लस एम टू माइनस छः अपान M one plus M two. सिर्फ एक को ही तुलना करना रहता है, दूसरे को कोई ज़रूरत नहीं तुलना करने की। आपकी आवश्यकता होगा तब दोनों की तुलना, यक्स और वाई के दोनों को तुलना करके दिखा दीजिएगा। हम सिर्फ आपको एक के तुलना करके आपको बता रहे हैं। अब देखिए क्या होगा कि इसका गुणा तिर्यक कर लेंगे तो देखिए माइनस चार का गुणा किस में करेंगे, M one plus M two में करेंगे, और इधर तीन का एम वन में करेंगे तो तीन एम वन, इसका गुणा करेंगे तो माइनस छः एम टू हो जाएगा, इसका गुणा कर लीजिए माइनस चार एम वन हो जाएगा, इसका गुणा करें तो माइनस चार एम टू हो जाएगा, बराबर तीन एम वन माइनस छः एम टू। अब क्या कीजिए कि एम वन को एक साइड कर लीजिए और एम टू को एक साइड कर लीजिए, ठीक है। देखिए माइनस चार एम वन रहने दीजिए इधर, इस एम वन को इधर करेंगे तो माइनस तीन एम वन हो जाएगा इधर आने के बाद, यह माइनस छः एम टू है, ये माइनस है तो इधर जाके प्लस फोर एम टू हो जाएगा। अब देखिए ये क्या है, चार M one M two M one M one है तो माइनस माइनस होने के कारण ये क्या हो जाएगा, आपस में जुड़ जाएगा, ये कितना हो जाएगा, चार तीन सात एम वन हो जाएगा। ये प्लस माइनस होने का मतलब घटेगा तो माइनस कितना हो जाएगा, टू एम टू हो जाएगा। एम वन और एम टू का अनुपात ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे एम वन रहने देंगे, यहाँ से एम टू को पक्षांतर करेंगे तो बटा में एम टू हो जाएगा, यहाँ माइनस दो है तो इसको पक्षांतर करेंगे तो माइनस सात हो जाएगा। देखिए माइनस से माइनस कट जाएगा, इसका मतलब क्या हुआ आपका M one upon M two का मान आया दो बटा के सात। अब आंसर कैसे लिखेंगे, अनुपात में लिखना है तो आंसर लिखिएगा, आंसर एम वन अनुपात एम टू बराबर दो अनुपात सात, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये जैसे सवाल आपको समझाएं इसी प्रकार से इस सवाल को आप बोर्ड के एग्जाम में लगा के चले आइएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। अगला सवाल देखिए आप, ठीक है, यक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए जो बिंदु यक्स कमा वाई बिंदु तीन कमा छः और माइनस तीन कमा चार से समदूरस्थ है, ठीक है। अब देखिए जब समदूरस्थ है तो इसको कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, च है ना, यहाँ पे च देखिए, और यहाँ पे एक लाइन इस प्रकार से खींच लीजिएगा। यहाँ पे दिया है ए अपने मन से और बी मान लीजिएगा। यहाँ पे देखिए जो दिया है तीन कमा छः, तो यहाँ पे तीन कमा छः लिखिए, और यहाँ पे क्या लिखेंगे माइनस तीन कमा चार लिखेंगे और यहाँ पे एक बीच में एक बिंदु P मान लीजिएगा और इसका क्या दिया है, x और y दिया है, तो यहाँ पे कैपिटल एक्स का वाई हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दो बिंदु के बीच की दूरी का आपको फार्मूला बता देते हैं। तो दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला क्या होता है, देखिए दो बिंदु दो बिंदु के बीच की दूरी तो फार्मूला आपका निकलता है कि अंडर रूट में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे कि इसको क्रम से x one, x one, y one, x two, y two, x three, y three इस तरह मान लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे सवाल को लगाएंगे, कैसे लगाएंगे कि ए पी की, ए पी की दूरी, देखिए ए पी की जो दूरी होगा यानी ए पी ए वाला दूरी, ए पी की दूरी जो होगा बराबर होगा किसके, पी बी के, पी बी की दूरी, ए पी की दूरी और पी बी की दूरी क्या होगा, दोनों आपस में बराबर होगा। अब यहाँ पे फार्मूला आप रख लीजिएगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, x one minus x two formula यही है, जब एक बार फार्मूला लिख दिए दोबारा फार्मूला लिखने की जरूरत नहीं है। तो लिखेंगे तीन माइनस कैपिटल एक्स, तो कैपिटल एक्स का स्क्वायर कर लीजिएगा, प्लस छः माइनस कैपिटल वाई, तो कैपिटल वाई का स्क्वायर कर लीजिएगा, बराबर अंडर रूट में। अब यहाँ से इसमें से इसको घटाएंगे तो कैपिटल एक्स माइनस, देखिए फार्मूला में माइनस है जबकि सवाल में माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा, और यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, प्लस वाई वन के जगह पे कैपिटल वाई है माइनस चार कर लीजिए, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हल कर लीजिएगा। पहले क्या कीजिएगा, दोनों पक्षों का करड़ी हटाइए, तो करड़ी हटाने का क्या नियम है कि दोनों पक्षों को वर्ग कर लीजिए। लिखेंगे दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है। जब वर्ग करने पर लिख लिए तो अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखिएगा आप तीन माइनस कैपिटल एक्स का स्क्वायर प्लस छः माइनस कैपिटल वाई का स्क्वायर कर लीजिएगा, बराबर रूट में कितना है, कैपिटल एक्स प्लस तीन का स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस कैपिटल वाई माइनस तीन का स्क्वायर कर लीजिए। अब क्या करेंगे, दोनों पक्ष को वर्ग करना है तो दोनों पक्षों को इस तरह वर्ग कर लीजिएगा। जैसे ही वर्ग करेंगे तो एक कर हट जाएगा तो आपको बचेगा कितना यहाँ पे, और इस तरह आप क्या कीजिएगा बराबर का चिन्ह देते रहिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे हो जाएगा तीन माइनस कैपिटल एक्स का स्क्वायर प्लस छः माइनस कैपिटल वाई का स्क्वायर बराबर कैपिटल एक्स प्लस तीन का square plus capital Y minus तीन का स्क्वायर, और यह करड़ी हट गया, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, ए प्लस बी और ए माइनस बी का जो फार्मूला होता है उस पर विस्तार कर लेंगे। अब देखिए उस पर विस्तार करेंगे तो आपको फार्मूला लिख के बता देते हैं एक बार ना। देखिए इस तरह कोष्टक में लिख लीजिएगा। देखिए ए प्लस बी रहेगा जहाँ पे, इसका फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B, टू ए बी, इस पर विस्तार करेंगे। और आपका अगला फार्मूला क्या होगा, यदि ए माइनस बी कहीं नजर आएगा सवाल में तो आप क्या कीजिएगा, A square plus B square minus two A B, इस फार्मूला पे उसको विस्तार करना रहेगा। तो चलिए अब इस पे लगाते हैं, ये फार्मूला आपका लिख दिया कि इस फार्मूला पे इस सवाल को हल करना है। तो यहाँ पे देखिए आप A plus B A minus B बता दीजिए, देखिए ए माइनस बी क्या है, देखिए तीन का स्क्वायर करेंगे तितली के नौ plus x square minus two A B दूते छः एक्स हो जाएगा, ठीक है, प्लस इसी तरह ये छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस प्लस वाई स्क्वायर माइनस दो छः का बारह वाई हो जाएगा बराबर। इसी तरह प्लस के रूप में इसका विस्तार करेंगे तो कैपिटल यक्स का स्क्वायर कर लीजिएगा प्लस तितली के नौ कर लीजिएगा प्लस तीन दुना के छः एक्स कीजिएगा प्लस वाई का स्क्वायर प्लस तितली के नौ हो जाएगा और ये क्या दूते हैं छः माइनस छः वाई हो जाएगा। अब देखिए आपको क्या करना है कि प्लस नौ इधर है तो प्लस नौ इधर है, तो जब दोनों पक्षों में आपका अंक बराबर होगा और चिन्ह के साथ बराबर होगा तो दोनों मान को काट दीजिएगा। देखिए नौ से नौ आपका कट जाएगा, तो यक्स स्क्वायर यक्स स्क्वायर है तो ये इससे कट जाएगा। इसके अलावा देखिए वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर तो ये इससे कट जाएगा और कोई कुछ कटेगा नहीं। तो आप क्या कीजिएगा, माइनस छः एक्स है तो छः एक्स प्लस छत्तीस है तो छत्तीस कर लीजिए, माइनस बारह वाई है तो बारह वाई कर लीजिए, इसको इधर ला लीजिए, प्लस छः है तो माइनस छः एक्स हो जाएगा, प्लस नौ है तो इधर माइनस नौ हो जाएगा, ये माइनस छः वाई है इधर आके कितना हो जाएगा आपका। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया सवाल में लिखते समय, y माइनस चार है तो y माइनस यहाँ पे तीन लिख दिए, यहाँ पे चार होना चाहिए तो यहाँ पे चार बना लीजिएगा आप। देखिए सभी जगह चार बना लीजिए यहाँ पे, और यहाँ पे बस विस्तार करते समय ध्यान दीजिएगा इसका। देखिए y का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह हो जाएगा, ठीक है। यहीं पे थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा, चार चौको सोलह हो जाएगा और दो चौको कितना हो जाएगा आठ वाई हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा दो चौक को आठ वाई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पक्षांतर कीजिएगा, देखिए माइनस छः एक्स हो जाएगा प्लस छत्तीस है, ये माइनस बारह वाई है, इसको इधर लाएंगे तो माइनस छः एक्स हो जाएगा, ये आपका प्लस सोलह तो इधर आके माइनस सोलह हो जाएगा, कितना हो जाएगा माइनस सोलह हो जाएगा, और ये माइनस आठ वाई है तो इधर आके प्लस आठ वाई हो जाएगा और बराबर यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा तो जीरो बचेगा। अब देखिए माइनस छः एक्स है तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा बारह एक्स हो जाएगा, यहाँ प्लस छत्तीस हो गया और यहाँ पे देखिए कितना है सोलह है ना, तो यहाँ पे सोलह कीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे सोलह है तो यहाँ पे छत्तीस में से सोलह घटाएंगे तो कितना तो प्लस बीस बचेगा, यहाँ पे माइनस बारह वाई है प्लस आठ वाई तो घटाएंगे तो माइनस चार वाई बचेगा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, इसको आप सुधार लीजिएगा, ठीक है, सवाल में। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या करना है कि इसमें देखिए बारह बीस और चार में से देखेंगे तो चार कॉमन है, तो यहाँ से माइनस चार कॉमन लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, जैसे ही माइनस कॉमन लेंगे तो अंदर का सभी चिन्ह बदल देंगे। देखिए चार तीन बारह, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन एक्स हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा तो माइनस कॉमन तो अंदर का चिन्ह बदल दीजिएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा, ये माइनस है तो क्या प्लस हो जाएगा। और यहाँ पे ध्यान दीजिए आप देखिए चार काम में ले लें तो यहाँ पे y बचेगा और बराबर जीरो हो जाएगा। अब इसको सही रूप में लिख लीजिए, देखिए तीन एक्स माइनस पाँच पाँच वाई बराबर क्या हो जाएगा जीरो, इसको पक्षांतर कर माइनस चार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हो जाएगा तीन एक्स, यहाँ पे क्या है प्लस है ना, तो प्लस वाई और माइनस पाँच बराबर क्या हो जाएगा, चार का भाग जीरो में देंगे तो जीरो आ जाएगा और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको यक्स और वाई में संबंध पूछा था तो यक्स और वाई संबंध यही आएगा और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ बता देते हैं कि यहाँ तक आपको सवाल कराए हैं, इसके आगे जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन आपके हैं, जितने भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं, आपको नेक्स्ट वीडियो कुछ समय के बाद आपको गणित का मिलेगा, जिसमें आप सभी को इन सभी प्रश्नों को एकदम डिटेल में जैसे समझाएं इसी तरह डिटेल में समझा के आपको हल कराएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इसका नेक्स्ट वीडियो आपको चाह रहा है कि नहीं चाह रहा है कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए।